नमस्कार जी KS Spicy Kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ भसीने के कोफ्ते। आइए देखते हैं मेरी recipe.
500 ग्राम के करीब ये भसींडा है, इसको कमल ककड़ी भी बोलते हैं। इनके जो होल दिखाई दे रहे हैं, इनको अच्छे से वॉश करिए, टैप के नीचे लगाइए और प्रेशर से इसमें पानी दीजिए, उससे इसकी गंदगी निकल जाएगी, क्योंकि ये पानी में होते हैं और गंदगी भी रहती है, इसके अंदर मिट्टी जमी रहती है। अभी देखिए इसका पार्ट ये निकाल दीजिए और इसको ऐसे छील लीजिए। इसी तरीके से मैंने सभी को छील लिया था और वॉश भी कर लिया था। अगर हम इसको सही से वॉश नहीं करेंगे तो इसमें जो मिट्टी रह जाएगी उससे आपकी recipe ख़राब हो सकती है। देखिए ये छोटा वाला ग्रेटर है, बारीक वाला, इससे मैं सभी को ग्रेट कर लूँगी। सभी को मैंने ग्रेट कर लिया है। देखिए कितना बारीक हुआ है ये। अब एक छोटा टुकड़ा लौकी भी डालेंगे हम। लौकी डालने से क्रिस्पीनेस तो बढ़ेगी इसकी, अंदर से ये हार्ड भी नहीं होंगे, सॉफ्ट बनेंगे। इसके पानी को निचोड़ लीजिए, अच्छे से दबा के निचोड़िए, नहीं तो पानी रह जाएगा तो ये थोड़े गीले बनेंगे। अब एक कप बेसन ऐड कर दीजिए, दो चम्मच चावल का आटा डाल दीजिए, क्रिस्पी बनेंगे उससे थोड़े से। अब मसाले देखिए, एक टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून मिर्च पाउडर, एक टीस्पून हल्दी पाउडर, एक थोड़ी सी काली मिर्च छिड़क दीजिए पाउडर इसका। एक बारीक ओनियन ले लिए मैंने चॉप करी हुई, थोड़ी सी आठ दस हरी मिर्चें हैं चॉप करी हुई, ये धनिया पत्ती हैं, एक टीस्पून नमक, दो टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट। अब इसका डो तैयार कर लीजिए। पानी वगैरह कुछ नहीं डालना है, इसी का जो जूस होता है, पानी होता है, उसी में ये गुथ जाएँगे। ये देखिए डो तैयार हो गया है इसका। एक मिनट भी नहीं लगता है इसका डो तैयार करने में।
अब एक भसींडा है, आठ नौ इंच करीब। इसके एक के दो पीस कर लीजिए। अब इस तरीके से इसकी स्टिक निकाल लीजिए। इस पूरे भसींडे की मैंने आठ स्टिक निकाली हैं, क्योंकि ज़्यादा पतली करेंगे तो ये स्टिक टूट भी जाएँगी। अब इसके मिक्सचर को हाथ में लीजिए, हथेली पे रख के थोड़ा प्रेस करिए और ये एक स्टिक लगाइए और मुट्ठी बांधते जाइए। ये हमारा bhasida leg piece तैयार हो रहा है। हम इसको लेग पीस का शेप देंगे। देखिए, इसी तरीके से हम सारे ही पीस भसींडा बना लेंगे। पे रखिए मेरे को, एक स्टिक लगाइए भसींडे की और मुट्ठी बांधते जाइए। सभी को इसी तरीके से मैं बांध लूँगी। मैं इसकी सब्जी बनाऊँगी, इसलिए मैं ब्रेड क्रम्स नहीं लगा रही हूँ। अगर आप ऐसी स्नैक्स में खाएं तो आप ब्रेड क्रम्स लगा लीजिएगा, उससे ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। पर सब्जी में इसका टेस्ट अच्छा नहीं आता, अगर ब्रेड क्रम्स लगाते हैं तो टेस्ट थोड़ा चेंज हो जाता है। ऑयल कर लिया है मीडियम फ्लेम पे और इसको फ्राई कर लीजिए। हाई फ्लेम पे मत करिएगा, नहीं तो ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे और बाहर ऊपर से जो है जल जाएंगे। मीडियम फ्लेम पे ही इसको चलाते रहिए और सेकते रहिए। देखिए गोल्डन ब्राउन हो गए हैं ये। इनको निकाल लीजिए। जितने सिकते चले जा रहे हैं उन सबको मैं निकालती चली जा रही हूँ। बच्चे तो सिकते सिकते ही खा लेते हैं, उनको काफ़ी अच्छे लगते हैं ये। अब पैन रख दिया, उसमें ऑयल डालिए। ऑयल जब हीट हो जाए, अच्छा गर्म हो जाए तो एक बड़ी इलायची, तीन चार तेज़पात के पत्ते, तीन मीडियम साइज़ की प्याज बारीक चॉप करी हुई, प्याज को गोल्डन फ्राई कर लीजिए। दो चम्मच डालिए लहसुन अदरक का पेस्ट, एक टीस्पून मिर्च पाउडर, एक टीस्पून हल्दी पाउडर, थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च, दो टीस्पून धनिया पाउडर, दो टमाटर की प्यूरी डालिए और इसको ढक के पकाइए।
मसाला फ्राई हो गया है। ऑयल छोड़ दिया है इसने, ये फ्राई हो गया। अब इसमें भसींडे डाल दीजिए। थोड़ा सा फ्राई करिए। बच्चों ने स्नैक्स में ही काफ़ी खा लिए थे, बहुत अच्छे लगे उनको। अब इसमें पानी डाल के ग्रेवी कर लीजिए जितनी आपको रखनी है। और 10 से 12 मिनट इसको ढक के कुक कीजिए। ये देखिए bhasida leg piece तैयार हो गए हैं। अब एक टीस्पून गरम मसाला, थोड़ी सी कसूरी मेथी रोस्ट करी हुई है, क्रश करके डालिए। धनिया पत्ती ऐड कर दीजिए। ये बनके तैयार हो गए हमारे bhasida leg piece. इनको सर्व कर लीजिए। देखने में भी सुंदर लगते हैं, खाने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। Thanks for watching.